Hey guys, welcome back to our channel. This is Umish Bhardwaz once again with all of you. दोस्तों, DIT रपस्बी की तरो से PRT पोस्ट के लिए examination conduct किया जा रहा है 11th to 15th of November में और entity post के लिए है 19th of November में. So, PRT पोस्ट के लिए e-admit card कहां से आपको download करना है, मैं link आपके साथ share करने वाला हूँ और साथ ही साथ एक एक candidate की demo copy में आपको दिखाने वाला हूँ और ये आपके लिए बहुत important होने वाला है क्योंकि एगर आपका exam clear हो जाता है तो इसका एक page का copy, scan copy, आपको e-dozier में submit भी करना होगा तो ये आपको अपने pass भी रखना है, लेकिन किस तरीके से आप instructions follow कर सकते हैं वो थोड़ा सा देख लिजिएगा, मैं complete तीन page आपको यहाँ पर दिखाने वाला हूँ सबसे पहले ये देखेगा, कुछ इसी तरीके से आपका first page होगा e-admit card का जिसमें आपका नाम यहाँ पर mention होगा, father's name होगा, आपका candidate role number, आपका date of worth होगा post code यानि की 15 by 19 या फिर 16 by 19, कुन सी post के लिए आप ने apply किया है वो और post code यहाँ पर, किस category से आप belong करते हैं, सब category कोई है या नहीं है, वो सब चीजे होगी साथी साथ आपके लिए जो main चीज है ध्यान रखने की, वो मैं आपको साथ साथ यहाँ बता देता हूँ, देखिए यहाँ पर application number होगा, जो कि आपका password होगा, आप examination time पर बैठेंगे, आपको यही application number as a password use करना होगा, center name आपका कुछ इसी तरीके से यहाँ पर दिया होगा, आपका exam किस date में है, यहाँ पर date mention होगी, time mention होगा, साथी साथ reporting time आपका यहाँ पर mention है, और किस time gate close हो जाएगा, इस time से ठीक पहले आपको entry ले लेने हैं, अदरवाइस entry बिलकुल भी नहीं होगी, साथी अगर आपने यहाँ पर signature नहीं लिये, तो वो आपकी गलती होगी, और यह copy e-dozier के time पर भी आपसे scan copy के रूप में file करवानी होगी, यह main page रहा आपके लिए, साथी साथ आपको एक passport size photo यहाँ पर attach कर देना है, यहाँ पर आपका photo already दिया जाएगा, और यहाँ पर आपको ए second page होगा, और 4 by 6 postcard size जो photo यहाँ पर लगाना है, 4 by 6 size का यह given space है, इसी में आपको उसे paste करना है, साथी साथ आप अपनी बाकी details यहाँ पर देख सकते हैं, कि यह आपका थम impression रहेगा, left hand thumb impression, आपके signature रहेगे, यहाँ पर आपको अपना name and role number mention करना है, role number यहाँ पर already mention होगा, name mention किया जाएगा, post code and date of exam, यहाँ पर already mention होगी यह वाली चीजे, यहाँ पर आपको fill करना है, ठीक है, साथी साथ invigilator के signature और यह वाली जो copy रही second page, यह invigilator अपने पास रखेगा, अब बात कर लेते हैं third page की, और यह भी बहुत important है आपके लिए, वो इसलिए, क्योंकि यह यहाँ पर आपको Hindi और English में verification डालना है, ठीक रही बात, Hindi और English में verification जब आप fill करेंगे यहाँ पर, वो वहाँ पर जानके पहले ही मत कीजेगा, बिल्कुल भी नहीं, invigilator आजाए, उसके बाद भले ही कर लीजिए, या फिर जब invigilator आपको बोल कर जाए, उसके बाद यहा करनी होंगी, dress code कह लीजिए, या फिर कुछ materials के तोर पर वो भी देख लीजिए, अगर कुछ basic instructions की बात की जाए, तो already details B की तरफ से notice release किया गया था, और बोला गया था कि पहले तो सबसे बहले time पर पहुंचना है, ठीक है, अगर बात की जाए, जो main चीजें आप लोगों को प्रेशान करती है, वो है, dress code वाली चीज, तो dress code के लिए यहाँ पर बिल्कुल लास्ट में notice के mention किया गया है, बिल्कुल closely, कि भई, आप light clothes carry करें, ठीक हाफ स्वीज में carry करें, स्वीज आपके लंबी नहीं होनी चाहिए, अब actual में चकर के आए ना, candidate shirt पहन कर चले जाते है या फिर girls जो है, वो full sleeves के suit carry करती है, तो वहाँ पर भी उन्हें cut करना पड़ता है, या फिर परेशान होती है उनको, ठीक है, तो इन बात होगा ध्यान रखे, अपना normal flip-flops में जाए, ज्यादा shoes बगएरा नहीं पहने, अगर shoes पहन के जाते हैं, तो center से बाहर वो निकलवा देते हैं, ठीक examination center में उसके बिना ही आपको बैठना पड़ता है, इन चीज़ों का थोड़ा सा ध्यान रखे, साथी साथ कुछ girls के लिए, ये instructions रहेंगी, कि वो कोई भी अपने ornaments या फिर किसी भी तरीके की accessories carry ना करें, यहाँ पर सब कुछ mention है, यह देख लीजिएगा, screenshot अ रखेगा थोड़ा सा, या फिर बाइक की या गाड़ी की की अगर आपके पास है, तो वहाँ पर arrangement होगा थोड़ा बहुत, तो वह देख लीजिएगा, अदर्वाइस आपको अपने रिस्प के उन सब चीजों को देखना होगा, मेन ये चीज़ें आप screenshot ले सकते हैं इन हो जाएगा, तो आप डाउनलोड कर सकते हैं, डारेक्ट और वहाँ से डारेक्ट ही आपका लिंक ओपन होगा, जिसमें आप अपना सिर्फ रोल लंबर और डेट ऑपर्थ मेंशन करके, एडिमिट का डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है, और ये जो भी notice और मैंने copy जो लगाया है, वो मैं दोनों ही PDF आपका description section में share कर दूँगा, वहाँ से आप वापिस से देख सकते हैं, सभी details चेक कर सकते हैं, अगर करना चाहें तो, मिलता हूं next वीडियो में, तब तक के लिए ख्याल रखेगा, खुश रिएगा, बाबाई, टेक क्या